Hello everyone, welcome to Banco Career Academy. मैं मांगेराम BISHNOI profit loss के एक धमाकेदार सेशन के साथ आपके साथ जुड़ चुका हूं। पिछली क्लास में हमने profit loss के कुछ क्वेश्चन किए थे। आज की क्लास में जो एक दो क्वेश्चन बचते हैं, उसके बाद में जो profit loss में हम सीखेंगे डिस्काउंट से रिलेटेड एग्जांपल है तो उनको कैसे करेंगे। आपकी स्क्रीन पे पहला एग्जांपल दिया, देखिए इस क्वेश्चन में क्या देख कर ध्यान से पढ़िए इस क्वेश्चन को। एक आदमी एक मेज को 15% लाभ पर व कुर्सी को 12% हानि पे बेचता है। मेज को 15% लाभ पे और कुर्सी को 12% हानि पे बेचते हैं तो उसे 540 का लाभ होता है। यदि वह मेज को 12% हानि और कुर्सी को 15% लाभ पे बेचे तो उसे ना लाभ होता ना हानि होती। यदि आपको तो ये लाइन दे दे भी ना लाभ हो ना हानि हो तो क्वेश्चन आपको यहीं से बनाना है। अगर कहीं पे भी दे दे आपको ना लाभ हो ना हानि हो, अगर ऐसी कहीं पे भी इक्वेशन दे रखी है तो क्वेश्चन यहीं पे बनाओगे। अगर मेज पे 12% हानि हो यानी कि टेबल का 12% कुर्सी के 15% लाभ के बराबर है, लिख सकते हैं जो चेयर के 15% प्रॉफिट के बराबर है। जब भी दो वैल्यू इक्वल होती है तो इनका रेशो इन्वर्स हो जाते हैं। तो टेबल रेशो चेयर क्या हो जाएगा, पंद्रह रेशो बारह, पांच रेशो चार। तो टेबल की कीमत 5 है तो चेयर की कीमत कितनी है, 4। अब जब परसेंटेज निकालना तो इन्हीं को एग्जैक्ट वैल्यू मान लो। जो अगर टेबल 500 रुपए की है तो चेयर तुम्हारे लिए कितने की, 400 रुपए की। टेबल की कीमत 500 है तो चेयर की कीमत कितनी है, 400। इसके बाद आप ऑप्शन से भी जा सकते हो। इनमें से देखो कौन सा ऑप्शन है जिसका आंसर पांच रेसो चार है। ये ऑप्शन नहीं है पांच रेसो चार, ये ऑप्शन नहीं है पांच रेसो चार, ये ऑप्शन नहीं है पांच रेसो चार, एक ऑप्शन बनता है। अगर एक से ज्यादा ऑप्शन आ गए तो कैसे करें। अब पहली क्वेश्चन पर जाओ, यदि मेज पे 15% लाभ, 500 का 15%, 500 का 15% होता है 75 रुपए का लाभ। चेयर पे 12% की हानि, 12% की हानि होती है माइनस के 48। तो मतलब इस पे हमने 75 कमाए थे, इस पे हमने 48 लगा दिए, तो ओवरऑल हमारे को कितने का प्रॉफिट हुआ, 27 का। जबकि ओवरऑल प्रॉफिट दे रखा 540, 27 की वैल्यू 540 तो एक की वैल्यू 20। इसको भी 20 से गुणा कर दो 10,000, इसको भी 20 से गुणा कर दो तो आंसर क्या आएगा, 8,000 रुपये। तो उस वस्तु का प्राइस कितना, तो आंसर क्या आएगा, 10,000 और 8,000। तो समझ में आया तो अगर आपको कहीं पे भी ऐसी इक्वेशन दे रखी है नो profit नो लॉस, तो क्वेश्चन आप वहीं से बनाना स्टार्ट कर दोगे। क्लियर है सबको? बनाओ नेक्स्ट क्वेश्चन करो।
एक ग्रामीण व्यक्ति एक बकरी और एक भेड़ को चौदह हजार दो सौ पचास रुपए में खरीदता है, चौदह हजार दो सौ पचास रुपए में खरीदता है। उसने भेड़ को बा-, दस परसेंट लाभ पे और बकरी को बीस परसेंट हानि पे बेच दिया। दोनों जानवरों का समान मूल्य। ये आपको मैंने पिछली क्लास में करवाया। अगर आपको दोनों का विक्रय मूल्य सेम दे दे, क्रय मूल्य सेम दे दे, या पहली को जिस रेट में बेचा दूसरी को उसी रेट में हमने खरीदा, पहले पे जितना लाभ हुआ दूसरे पे उतनी हानि हुई, अगर सेम दे दे तो आप फ्रैक्शन मेथड से जाओगे। फ्रैक्शन मेथड में हो दस परसेंटेज को फ्रैक्शन में क्या लिखोगे, एक बटा दस, और बीस परसेंटेज को क्या लिखोगे, एक बटा पांच। जो आपके लिए बकरी थी उसको आपने, भेड़ को आपने क्या किया, दस परसेंटेज लाभ पे और बकरी को बीस परसेंटेज हानि पे, तो बकरी पे बीस परसेंटेज हानि, क्रय मूल्य, प्रॉफिट लॉस और विक्रय मूल्य। अब जो बकरी को बीस परसेंट हानि में बेच रहे, बीस परसेंट क्या होता है, एक बटा पांच। यदि मैंने इसको पांच में खरीदा एक लॉस, तो इसको कितने में बेच दिया, चार में। दस परसेंटेज, दस परसेंटेज को फ्रैक्शन में लिखते हैं जो हमें एक बटा दस। अगर मैंने इसको दस में खरीदा एक प्रॉफिट, तो कितने में सेल कर दिया, ग्यारह में। दस में खरीदा एक प्रॉफिट, तो कितने में सेल कर दिया, ग्यारह में। दोनों का विक्रय मूल्य एक समान है, समान करने के लिए इसको ग्यारह से गुणा, तो इसको चार से गुणा, तो ये पूरी टर्म ग्यारह से मल्टीपल, ये पूरी टर्म चार से मल्टीपल, ये तो इनके प्राइस का रेशो बन गया। अब जो आपने बकरी पचपन में खरीदी तो भेड़ कितने में खरीदी आपने, चालीस में, तो रेशो का जोड़ बजो पचपन और चालीस, रेशो का जोड़ कितना हो गया, ये पचपन में तो ये कितने में, चालीस में। ये इनके क्रय मूल्य का रेशो है। अब बोला सस्ते वाले जानवर का क्रय मूल्य निकालिए, पांच से कट कर दिए ग्यारह रेशो आठ, रेशो का जोड़ उन्नीस बराबर है चौदह हजार दो सौ पचास, तो एक की वैल्यू उन्नीस सत्ते होते हुए एक सौ तैतीस, नौ और पांच उन्नीस पंजे पिचानवे, एक की वैल्यू सात सौ पचास, तो सस्ते वाले का क्रय मूल्य तो आठ की वैल्यू इसको आठ से गुणा कर दो, जीरो आठ पंजे चालीस, आठ से छप्पन, छप्पन और चार कितने हो गए साठ। तो सस्ते वाले जानवर का क्रय मूल्य कितना है, तो आंसर क्या लिखोगे, सिक्स थाउजेंड रुपीज, छह हजार रुपीज।
अब देखो जो बात करें हमें डिस्काउंट की, किसकी बात करें? डिस्काउंट की। अभी तक जो हम क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य, प्रॉफिट और लॉस, अब एक नया वर्ड यूज हो जाएगा डिस्काउंट। तो ये डिस्काउंट हमेशा किस पे मिलता है? एमआरपी पे। क्या फुल फॉर्म होते हैं एमआरपी की? मैक्सिमम रिटेल प्राइस। या आपको अंकित मूल्य लिखा हो, सूची मूल्य लिखा हो, तो डिस्काउंट किस पे मिलता है? एमआरपी पे। तो अगर डिस्काउंट परसेंटेज निकालना है तो किस पे निकालते हैं? डिस्काउंट डिवाइड बाई एमपी गुणा में 100। डिस्काउंट हम किस पे निकालते हैं? एमआरपी। अब इसी टॉपिक में आगे देखिए, कई बार दुकानदार अपने को क्या करता है, वो एक से ज्यादा डिस्काउंट देता है, उसको बोलते हैं हम सक्सेसिव डिस्काउंट। जैसे बोल देते हैं a shopkeeper offer two successive discount, ten percentage and twenty percentage, ten percentage and twenty percentage, find single discount, find a single discount, find a single discount. जैसे वो आप कई बार मूवी वगैरह देखने जाते हो तो आपको क्या लिखा होता है, टिकटों पे बीस परसेंटेज ऑफ। अगर सौ रुपए की टिकट है तो आप कितने रुपए पे करोगे? अस्सी रुपए। साथ में लिखा हो दस परसेंटेज कैशबैक, दस percentage cashback on online transaction. अब जो कैशबैक किसका मिलेगा, जितना हमने पे किया उसी का कैशबैक। तो अस्सी का दस परसेंट कितना हो गया? आठ रुपए। तो फाइनली वो चीज अपने को कितने मिली? बहत्तर में। तो अब, अब ये दो डिस्काउंट दे दिए, इनको सिंगल डिस्काउंट में कन्वर्ट करने का या तो फार्मूला यूज करो। क्या यूज करोगे? एक्स प्लस वाई घटा में X Y upon hundred, X plus Y घटा में एक्स वाई अपॉन हंड्रेड, दस प्लस में बीस माइनस में दस गुणा बीस बटे में सौ, दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा। तो फाइनली डिस्काउंट कितना मिला है? अट्ठाईस परसेंटेज। फाइनली डिस्काउंट कितना मिला है? अट्ठाईस परसेंटेज। अगर ये फार्मूला यूज नहीं करते तो फ्रैक्शन वाली अप्रोच यूज करोगे। दस परसेंटेज को क्या लिखते हो? एक बटा दस। बीस परसेंटेज को क्या लिखते हो? दो बटा दस। डिस्काउंट किस पे मिलता है? एमआरपी पे। तो यहाँ पे दस वाली चीज पे एक रुपए डिस्काउंट तो कितने में बेच रहा है? नौ में। यहाँ दस वाली चीज पे दो रुपए डिस्काउंट तो सेल कितने में कर रहा है? आठ में। इनकी मल्टीपल सौ और इनकी मल्टीपल बहत्तर। ये आपके लिए एमआरपी था, ये तुम्हारे लिए क्या था? सेलिंग प्राइस था।
अगर एमआरपी 100 है तो सेलिंग प्राइस कितना? 72, तो डिस्काउंट कितना मिला? 28 का। तो कितना डिस्काउंट है? 28 परसेंटेज। तो सबसे पहले तो आपको जो सिंगल डिस्काउंट निकालना आना चाहिए। एक से ज्यादा कोई भी डिस्काउंट दिए तो उनको सिंगल डिस्काउंट में कन्वर्ट करें। इसके बाद जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज हम सीखने वाले हैं, सेलिंग प्राइस का जो फार्मूला होगा, विक्रय मूल्य का जो फार्मूला होगा वो क्या होता है? मार्केट प्राइस, अंकित मूल्य गुणा में 100 माइनस में डिस्काउंट परसेंटेज बटे में 100, बटे में 100। और सेलिंग प्राइस का दूसरा फार्मूला क्या होता है? क्रय मूल्य गुणा में 100 प्लस प्रॉफिट या माइनस में लॉस परसेंटेज बटे में 100, बटे में 100। तो क्या मैं इन दोनों को बराबर लिख दूं? दोनों ही किसके बराबर? विक्रय मूल्य। अब इन दोनों को मैं बराबर लिखूंगा तो फाइनली हमारे पास कट बिट के क्या आएगा? मार्केट प्राइस अपॉन में कॉस्ट प्राइस क्या आ जाएगा? मार्केट प्राइस होगा बोलो 100 प्लस प्रॉफिट या माइनस में लॉस, 100 प्लस प्रॉफिट या माइनस में लॉस, और ये क्या होगा? 100 माइनस में डिस्काउंट। सारी चीजें इसी से करेंगे। तो अंकित मूल्य मेरे लिए क्या है? 100 प्लस प्रॉफिट या 100 माइनस में लॉस, और क्रय मूल्य क्या होगा? 100 माइनस में डिस्काउंट। सारे क्वेश्चन इसी से कर लें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, इसको नोट कर लीजिए आप। मार्केट प्राइस क्या है? 100 प्लस प्रॉफिट या 100 माइनस में लॉस, और कॉस्ट प्राइस क्या है? 100 माइनस में डिस्काउंट। अब जैसे इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ, एक वस्तु का अंकित मूल्य 25,000 है, दुकानदार इसको कितने में बेच रहा है? 18,000 में। तो छूट कितने की मिल रही है, डिस्काउंट कितना मिल रहा है? 7,000 की छूट मिल रही है। ये छूट किस पे मिलती है? एमआरपी पे। एमआरपी कितना है? 25,000। एमआरपी कितना है? 25,000। तो कितना परसेंटेज है? तो ये आपको कैलकुलेशन करनी है। इन तीन जीरो से तीन जीरो, पच्चीस से इसको कट किया चार, तो सात चौक अट्ठाईस प्रतिशत। तो दुकानदार कितनी छूट दे रहा है? तो आंसर क्या आएगा? 28%। याद रखना डिस्काउंट हमेशा किस पे निकालेंगे? एमआरपी पे। करो नेक्स्ट क्वेश्चन करो।
एक वस्तु का अंकित मूल्य एक सौ साठ रुपए, ग्राहक उस पर दो क्रमागत छूट के बाद एक सौ बाईस पॉइंट चालीस रुपए में खरीदता है। यदि पहली डिस्काउंट दस प्रतिशत और दूसरी डिस्काउंट निकालिए तो देखिए तो एक सौ साठ रुपए एमआरपी, फर्स्ट डिस्काउंट दस परसेंट, इसका दस परसेंटेज डिस्काउंट यानी कि सोलह रुपए डिस्काउंट, तो ये कितने में बेच रहा है? एक सौ चौवालीस में। अब देखो तो इसने इसमें एक और छूट दे दी, फाइनली इसको कितने में बेच रहा है? एक सौ बाईस पॉइंट चालीस में। तो छूट कितने की मिल रही है? जो इसमें से इसको माइनस करो, इसमें से इसको माइनस करो तो कितना होगा? इक्कीस पॉइंट साठ। डिस्काउंट कितना मिला? इक्कीस पॉइंट साठ। तो ये दूसरा डिस्काउंट एक सौ चौवालीस पे मिला, तो ये इसका कितना परसेंट है? इक्कीस पॉइंट साठ बटे में एक सौ चौवालीस गुणा में सौ। अब जो इसका पॉइंट हटाओगे तो नीचे ये जीरो आ जाएगी, इस जीरो से ये जीरो, ये पॉइंट हटाया तो नीचे क्या आ गई? जीरो आ गई। अब देखो दो सौ सोलह छह का क्यूब है, दो सौ सोलह किसका क्यूब है? छह का क्यूब। अगर मैं इसको छत्तीस से कट करूं तो ये छह आएगा, छत्तीस से इसको कट करूं तो ये कितना आएगा? चार आएगा। दो से कट किया तो ये तीन और ये दो, दो से दस को कट किया तो पांच। तो दूसरा डिस्काउंट हमारा कितना मिल रहा है? पांच तीन पंद्रह परसेंटेज। तो सेकंड डिस्काउंट कितना होगा? तो आंसर क्या आएगा? पंद्रह परसेंटेज। देखो जो एक सौ साठ का दस परसेंटेज, सोलह रुपए कम कर दिए तो एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस वाली चीज इतने में बेच रहे हो तो डिस्काउंट कितना मिला? इक्कीस पॉइंट साठ। ये एक सौ चौवालीस का कितना परसेंटेज है? बस यही कैलकुलेशन अपने को करनी थी। तो सेम एग्जांपल जल्दी से करो इस क्वेश्चन को। एक वस्तु का अंकित मूल्य पैंसठ रुपए, एक ग्राहक दो छूट के बाद इसको छप्पन पॉइंट सोलह रुपए में खरीदता है। यदि दोनों क्रमागत छूट चार परसेंट और के परसेंट है तो के का मान ज्ञात कीजिए। देखिए जो पहले ये पैंसठ रुपए की चीज थी जिसपे चार प्रतिशत डिस्काउंट, पैंसठ का चार परसेंटेज, पैंसठ का चार परसेंटेज, पैंसठ गुणा में चार बटे सौ, दो से कट किया ये दो और ये पचास, पांच से कट किया ये तेरह और ये दस, तो कितना हो गया ये टू पॉइंट सिक्स। इसमें से टू पॉइंट सिक्स का डिस्काउंट है, पैंसठ में से टू पॉइंट सिक्स माइनस करोगे तो ये क्या बच जाएगा? Sixty two point four. अब आगे वो इसको सेल कर रहा हो आगे इसको कितने में सेल, सेल कर रहे हैं? 56.16। अब तो इनके बीच का डिफरेंस है, ये दूसरा डिस्काउंट है, तो इनके बीच का डिफरेंस कितना आएगा? माइनस करो तो ये आएगा 6.24। तो 6.24 बटे में 62.4 गुणा में 100, इसका पॉइंट हटाओ तो नीचे आ जाएगा 100 और इसका पॉइंट हटाओ तो ऊपर चला जाएगा 10, पॉइंट से पॉइंट दोनों में खत्म। अब 624 से 624 कट जाएगा, 100 से 100 कट जाएगा, तो दूसरा डिस्काउंट कितना मिलेगा? तो आंसर क्या आएगा? 10%। करो नेक्स्ट क्वेश्चन करो। एक दुकानदार अंकित मूल्य पे 20% छूट देके 10% लाभ कमाना चाहता था, तो अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना अधिक है? तो अभी आपको मैंने क्या बताया, जब भी कोई भी क्वेश्चन होगा मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस आप डायरेक्ट निकाल लोगे। मार्केट प्राइस होगा 100 प्लस में प्रॉफिट परसेंट, अगर प्रॉफिट देर का तो प्लस में, या लॉस देर का तो माइनस में, बटे में कॉस्ट प्राइस क्या होगा 100 माइनस में डिस्काउंट परसेंटेज। अब उसे 10% लाभ कमाना, 10% लाभ कमाना तो 100 प्लस 10 ये कितना हो गया 110, 20% छूट तो ये कितना 80। अब देखो तो अगर क्रय मूल्य 80 है तो मार्केट प्राइस 110 है, क्रय मूल्य 80 है तो मार्केट प्राइस कितना 110, तो ये इससे कितना ज्यादा है 30, किससे? क्रय मूल्य से, 30 बटा अस्सी, एक बटा आठ होता है साढ़े बारह, तो तीन बटे आठ क्या होगा साढ़े सैंतीस परसेंटेज, तीन बटे आठ क्या होगा साढ़े सैंतीस परसेंटेज। करो नेक्स्ट क्वेश्चन करो। एक दुकानदार अंकित मूल्य पे 10% की छूट देके 30% लाभ कमाना चाहता है, तो अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितना अधिक है? सेम क्वेश्चन है। तो मार्केट प्राइस क्या लिखा है 100 प्लस प्रॉफिट यानी कि 130 और क्रय मूल्य 100 माइनस डिस्काउंट तो ये कितना 90, तो ये क्रय मूल्य से कितना ज्यादा है 40, किससे क्रय मूल्य से 90, चालीस बटे नौ, तो जो एक बटा नौ होता है ग्यारह से ही एक बटा नौ, तो चार बटा नौ क्या आता है forty four, four by nine percentage, forty four, four by nine percentage. Next question हो।
एक दुकानदार अंकित मूल्य पे 25% की छूट देके 30% लाभ कमाता है। 25% की छूट देके 30% लाभ कमाते हैं। यदि उसका लाभ 90 रुपए है तो छूट की राशि ज्ञात कीजिए। अब देखो तो इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो आपको क्या बताइए, जो मार्केट प्राइस क्या बटे में कॉस्ट प्राइस, मार्केट प्राइस क्या लिखा है 100 प्लस प्रॉफिट, और कॉस्ट प्राइस क्या लिखा है 100 माइनस में डिस्काउंट। 100 प्लस प्रॉफिट यानी कि ये 130, ये हो गया मार्केट प्राइस, और कॉस्ट प्राइस क्या हो गया 100 माइनस डिस्काउंट, डिस्काउंट कितना 25, तो ये हो गया 75। अगर ये 100 रुपए है तो ये कितना है 130 रुपए, तो ये कितना है 75 रुपए। अब देखो तो सेलिंग प्राइस इन दोनों में से किसी एक से निकालो, उसे 30% का लाभ हो रहा है। तो लाभ हमेशा किसका होता है, लाभ हमेशा किसका होता है, क्रय मूल्य का। यहां क्रय मूल्य कितना है 75, 75 का 30% लाभ, 30% हो गया साढ़े बाईस रुपए, साढ़े बाईस का लाभ है तो विक्रय मूल्य कितना है सतानवे पॉइंट पांच। ये समझ में आया सतानवे पॉइंट पांच कहां से आया है? क्रय मूल्य हमने निकाल लिया पिचहत्तर, पिचहत्तर का तीस परसेंटेज कितना हो गया साढ़े बाईस, तो ये हो गया सतानवे पॉइंट पांच। या तो ये तरीका यूज करोगे, नहीं तो दूसरा तरीका देखो तो पच्चीस परसेंटेज को फ्रैक्शन में लिखते हैं एक बटा चार, पच्चीस परसेंट को फ्रैक्शन में क्या लिखते हैं एक बटा चार। यदि मार्केट प्राइस चार है, एक रुपया डिस्काउंट, तो सेलिंग प्राइस कितना है तीन, सेलिंग प्राइस कितना है तीन। ऐसे तीस परसेंटेज को लिखते हैं तीन बटा दस, प्रॉफिट किसमें निकालते हैं क्रय मूल्य पे। यदि क्रय मूल्य दस है तो तीन रुपए प्रॉफिट, तो सेलिंग प्राइस कितना है तेरह। अब दोनों में सेलिंग प्राइस को बराबर कर दो, यहां पे सेलिंग प्राइस तीन है, यहां पे तेरह, तो इसको तेरह से गुणा, तो इसको किससे गुणा तीन से, तेरह से गुणा किया, तेरह चौक बावन, तेरह तियो उनतालीस और ये तीस, ये इन तीनों का रेशो आ गया। ये मार्केट प्राइस है, ये सेलिंग प्राइस है, ये कॉस्ट प्राइस है। ये रेशो समझ में आ गया? तो अगर ये रेशो समझ में आ गया तो प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट के सारे क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब देखो तो इसमें उसका लाभ नब्बे रुपए, यहां से देखो लाभ कितना है, यहां से देखो लाभ कितना है, यहां पे लाभ कितना है साढ़े बाईस का, साढ़े बाईस की वैल्यू दे रखी है नब्बे, तो एक की वैल्यू चार। डिस्काउंट की राशि ज्ञात कीजिए, तो डिस्काउंट इनके बीच का डिफरेंस, डिस्काउंट इनके बीच का डिफरेंस कितना बत्तीस पॉइंट पांच, तो 32.5 की वैल्यू क्या आ जाएगी? 130। कितना आ जाएगा? 130। या यहां से करो तो 30 में खरीदा 39 में बेच दिया तो कितना लाभ कमाया? 9 का। 9 की वैल्यू 90 तो 1 की वैल्यू 10, तो डिस्काउंट कितना? 52 वाली चीज 39 में बेच रहा तो डिस्काउंट कितना? 13, तो 13 की वैल्यू क्या आ जाएगी? 130। दोनों में से कैसे भी आप रेशो कैलकुलेट कर लो तो, तो डिस्काउंट की राशि कितनी है? तो आंसर क्या आएगा? 130 रुपीज। क्लियर है सबको? करो नेक्स्ट क्वेश्चन करो जल्दी से बताओ, विद इन सेकेंड इस क्वेश्चन को बना दीजिए आप। एक व्यक्ति अपनी वस्तुओं को इस प्रकार अंकित करता है कि वह साढ़े बारह परसेंट की छूट देने के बाद बीस परसेंट लाभ कमाता है। यदि वस्तु का क्रय मूल्य ये तो अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। तो मार्केट प्राइस अभी आपको क्या लिखा है? 100 प्लस प्रॉफिट यानी कि 120। क्रय मूल्य क्या लिखा है? 100 माइनस डिस्काउंट, डिस्काउंट है साढ़े बारह, साढ़े बारह माइनस करो तो ये हो गया सतासी पॉइंट पांच, इसका पॉइंट हटाया तो ऊपर ये 10 चला गया तो ठीक है। अब जो 100 से कट किया तो ये आ गया 12, 25 से कट किया तो, तो ये 12 गुणा 100 था, 25 से कट किया तो ये 4, 25 से इसको कट किया तो 25 तीय पिचहत्तर, कितना बच गया? 12 और 5, ये पूरा पूरा कट जाएगा 35। तो अगर बच्चों ये क्रय मूल्य 35 है तो ये कितना है? 48। अब 35 की वैल्यू दे रखी 1400, 35 की वैल्यू 1400, तो एक की वैल्यू क्या आ जाएगी? 40। 48 की वैल्यू इसको 48 से गुणा कर दो, 48 से गुणा करो तो ये क्या आ जाएगा? 1920 रुपए। कितना हो जाएगा? 1920 रुपए। बनाओ नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। देखिए तो इस क्वेश्चन में क्या लिखा, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। कभी भी आंसर जो आपको परसेंटेज या रेशो में चाहिए तो एग्जैक्ट डाटा की कोई जरूरत नहीं है, इस सत्तर ग्यारह सौ सत्तर की कोई जरूरत नहीं है।
अगर इससे बनाने लग गए तो क्वेश्चन बहुत लेंथी चला जाएगा उसे। एक व्यक्ति किसी वस्तु को 1170 रुपए में बेच के अंकित मूल्य पे 10% छूट देता है और 30% लाभ कमाता है, तो मार्केट प्राइस कितना होगा? 100 प्लस प्रॉफिट 130। क्रय मूल्य क्या हो जाएगा? 100 माइनस डिस्काउंट तो 90। यदि वह कोई भी छूट ना दे तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो अगर वह कोई भी छूट नहीं देता, यदि वह कोई भी छूट नहीं देता, यदि वह कोई भी छूट नहीं देता तो जितना अंकित मूल्य है उसी रेट में बेचेगा। भाई अगर आप कस्टमर हो और 130 लिखा, दुकानदार कोई भी छूट नहीं दे रहा तो 130 में बेचेगा ना वो। तो एक अगर कोई भी डिस्काउंट ना दे, नो डिस्काउंट, अगर कोई भी डिस्काउंट ना दे तो विक्रय मूल्य क्या होगा? 130। खरीद के कितने में लाया था? 90 में, तो कितना लाभ कमाता? 40 का लाभ कमाता किस पे? 90 पे। कितना परसेंटेज है? तो एक बटा नौ होता है ग्यारह सही एक बटा नौ, तो चार बटे नौ क्या हो जाएगा? चौवालीस सही चार बटा नौ। कितना हो जाएगा? चौवालीस सही चार बटा नौ। करो नेक्स्ट क्वेश्चन करो। अब देखो तो इस क्वेश्चन में क्या लिखा है? लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। याद रखना जो अगर कभी भी प्रतिशत में ज्ञात करना है तो एग्जैक्ट डाटा की जरूरत नहीं, इस 15,600 की कोई जरूरत नहीं है। तो इससे चले जाएगा तो क्वेश्चन बहुत लेंथी बन जाएगा। एक व्यक्ति किसी वस्तु के अंकित मूल्य पे 8% की छूट देता है और 19.6 का लाभ कमाते हैं, तो मार्केट प्राइस क्या हो गया? 100 प्लस प्रॉफिट यानी कि 119.6। क्रय मूल्य क्या हो गया? 100 माइनस डिस्काउंट, 8% कम करो तो ये 92। यदि वह कोई भी छूट ना दे, यदि कोई भी छूट ना दे तो मार्केट प्राइस उसका विक्रय मूल्य होता है। कोई भी छूट ना दे तो यही उसके लिए विक्रय मूल्य है। अब 92 में खरीद के 119.6 में बेच रहा तो प्रॉफिट कितना कमाएगा? इनका डिफरेंस प्रॉफिट है, तो इनका डिफरेंस प्रॉफिट है, तो कितना प्रॉफिट कमाएगा? 27.6 का। ये प्रॉफिट किस पे कमा रहा है? 92 पे। कितना परसेंटेज है? यही कैलकुलेशन अपने को करनी है। 0 से 0, 23 से कट किया 23 से कम 23, 4 और 6 बच गया 23 दूनी 46, 23 से इसको कट किया 4, 3 गुणा 10 कितना होता है? 30 परसेंटेज। कितना आंसर आएगा? 30 परसेंटेज।
करो नेक्स्ट एग्जांपल बनाओ। एक व्यक्ति किसी वस्तु के अंकित मूल्य पे 10% की छूट देकर 1170 में बेच रहे हैं तथा 30% लाभ कमाता है। यदि वह केवल 5% छूट दे तो लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखिए मुझे लाभ प्रतिशत तो 1170 की कोई जरूरत नहीं है। मार्केट प्राइस क्या होगा? 100 प्लस लाभ यानी कि 130। क्रय मूल्य क्या होगा? 100 माइनस डिस्काउंट 90। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। यदि वह पांच परसेंटेज छूट दे, पांच परसेंटेज, तो वो छूट हमेशा किस पे मिलती है? एमआरपी पे। इस पे पांच परसेंटेज छूट, पांच परसेंटेज हो गया तो इसका 6.5। इतनी छूट दे तो बेचेगा कितने में? 123.5। कितने में बेचेगा? 123.5 में। अब जो खरीद के लाए 90 में, बेच रहा है 123.5 में, तो प्रॉफिट कितना कमा रहा है? 33.5 का प्रॉफिट कमा रहा है। किस पे? 90 पे। परसेंटेज में निकालना तो गुणा में 100। इसका पॉइंट हटाओगे तो नीचे जीरो, दो जीरो से दो जीरो, तो 335 को 9 से कट किया तो 9 तिया 27, कितना बच गया? 6 और 5, 9 से तिरसठ बच गया 2 और 9, सैंतीस सही दो बटा नौ परसेंटेज। कितना प्रॉफिट होगा? सैंतीस सही दो बटा नौ परसेंटेज। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फुटकर विक्रेता थोक से 56 कलमों के अंक को 70 कलमों के अंकित मूल्य पे खरीद रहा है। मान लीजिए तो एक कलम का अंकित मूल्य 1 रुपए है, तो 70 कलम का अंकित मूल्य कितना है? 70 रुपए। बट थोक विक्रेता, फुटकर विक्रेता को 56 कलमों के अंकित मूल्य, तो 56 का अंकित मूल्य कितना होगा? 56 रुपए। तो मतलब ये इसको 70 वाली चीज 56 में बेच रहा है, 70 वाली चीज कितने में बेच रहा है? 56 में। तो डिस्काउंट कितना मिला? 14 का डिस्काउंट मिला 70 पे, 14 का डिस्काउंट मिला 70 पे। तो फुटकर का डिस्काउंट परसेंटेज पूछो तो एक बटा पांच, एक बटा पांच कितना होता है? 20 परसेंटेज। यदि आपसे डिस्काउंट परसेंटेज पूछे तो एक बटा पांच कितना? 20%। यदि प्रॉफिट परसेंट पूछे तो ये 56 वाली चीज 70 में बेचेगा तो कितना कमाएगा? 14 कमाएगा। किस पे? 56 पे। एक बटा चार, एक बटा चार कितना होता है? 25 परसेंटेज। तो डिस्काउंट पूछे तो 20 परसेंटेज, प्रॉफिट पूछे तो 25%। लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए तो आंसर क्या आएगा? 25 परसेंटेज।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक थोक विक्रेता 36 कलमों के अंकित मूल्य को 40 कलम पे बेचता है, 36 के कलम को 40 पे बेचता है और 1% की छूट देता है। मान लीजिए एक कलम का एमआरपी 1, तो 40 का एमआरपी कितना? 40। 36 का एमआरपी कितना? 36। अब वो 1% की छूट दे रहा है 40 कलमों के अंकित मूल्य पे, इस पे 1% की छूट, एक परसेंटेज की छूट होती है 0.4, तो फाइनली वो कितने बेचेगा? 39.6 में। कितने बेचेगा? 39.6 में। खरीद के लाया 36 में, बेच रहा है 39.6 में, तो प्रॉफिट कितना? 3.6 का प्रॉफिट है 36 पर गुणा में 100, तो उसका लाभ प्रतिशत कितना? तो आंसर क्या आएगा? 10 परसेंटेज वह लाभ कमाएगा। कितना लाभ कमाएगा? तो आंसर क्या आएगा? 10 परसेंटेज। देखो तो क्वेश्चन में क्या लिखा, एक व्यक्ति वस्तु का अंकित मूल्य 800 रुपए और उस पे दो क्रमागत बट्टे 25% और 15% की छूट पे बेचा जाता है। खरीदने वाले इसे 15% की छूट के बाद 20% लाभ अर्जित करना चाहते हैं, तो बताइए खरीदार के लिए सूची मूल्य क्या होगा? देखिए तो क्वेश्चन में क्या लिखा है, एक वस्तु का अंकित मूल्य कितना है? 800 रुपए, उस पे वह दो क्रमागत बट्टे 25% और 15% की छूट पे बेचा जाता है। खरीदने वाले से 15 परसेंटेज की छूट के बाद 20 परसेंटेज लाभ अर्जित करना चाहता है, तो खरीदार के लिए सूची मूल्य क्या होगा? तो खरीदार क्या प्राइस रखेगा? आप देखो तो पहले 800 रुपए का 25%, 25% होता है 1/4, 25% कितना होता है? 1/4, 800 का 1/4 कितना हो गया? 800 का 1/4, 200 रुपए की छूट है, तो ये हो गया 600। फिर इसने 15% और छूट दे दी, 600 का 15 परसेंटेज, 15% होता है 90, तो फाइनली ये खरीदार इसको कितने में खरीद रहा है? 510 में। अब वह 15% की छूट देने के बाद 20% लाभ अर्जित करना चाहते हैं, तो बताइए उसके लिए सूची मूल्य क्या होगा? तो मार्केट प्राइस क्या लिखा है? 100 प्लस प्रॉफिट और क्रय मूल्य 100 माइनस में डिस्काउंट। तो अगर ये 120 रुपए हैं तो ये कितना है? 85 रुपए। 5 से कट के ये 24 है तो ये कितना है? 17। अब इसने खरीद के लाया 510 में, तो 17 की वैल्यू 510, 17 की वैल्यू 510, तो एक की वैल्यू क्या आ जाएगी? तीस। तो चौबीस की वैल्यू क्या आ जाएगी? सात सौ बीस रुपए। तो जो खरीदार है वो अपनी वस्तु पे कितना स्टिकर लगाएगा तो आंसर क्या आएगा? सात सौ बीस रुपए का। खरीदार अपनी वस्तु पे कितने का स्टिकर लगाएगा तो आंसर क्या आएगा? सात सौ बीस रुपए का। तो समझ में आया तो डिस्काउंट का ये कंसेप्ट। तो इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर कीजिए। Thank you बच्चों, जय हिंद, जय भारत।